लिखा है, हे बालकों सब बातों में माता पिता की आज्ञा मानो, क्योंकि इससे प्रभु बहुत प्रसन्न होता है। क्या होता है? प्रसन्न होता है। प्रभु का वचन हमें बता रहा है कि जो बच्चे हैं वो अपने माता पिता की आज्ञा को माने। ये परमेश्वर के लिए प्रसन्नता की बात है। जब हम अपने माता पिता की बातों को, आज्ञाओं को हम मानते हैं, उन्हें आदर सम्मान देते हैं, तो परमेश्वर को इससे खुशी मिलती है, परमेश्वर इससे प्रसन्न होते हैं। लेकिन इस प्रकार का माहौल क्रिएट करने के लिए कि बच्चे आज्ञाकारिता वाला जीवन जिए, बच्चे हमारी बातों को माने, इसमें भी दोनों माता पिता दोनों का ही योगदान जरूरी है। उन दो माता पिता दोनों को मिलकर अपने परिवार में उन मूल्यों को, उन सिद्धांतों को स्थापित करने की ज़रूरत है जिन्हें वो अपने बच्चे में देखना चाहते हैं। हालेलुया। बच्चे जो आ, हम हम अपने बच्चों को देखना चाहते हैं कि वो बच्चे अच्छे हों, बढ़िया हों और उनका व्यवहार अच्छा हो, वो बातों को मानने वाले हों। हम सब माँ बाप ये चाहते हैं। उससे पहले माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो इन सब बातों को, इन मूल्यों को अपने परिवार में स्थापित करें, क्योंकि बच्चे जो देखते हैं वो सीखते हैं। सहमत है इस बात से? बच्चे जो देखते हैं वो सीखते हैं, वो सुनने के द्वारा, देखने के द्वारा वो सीखते हैं, बढ़ते हैं। और वो जो अपने परिवार के अंदर देखते हैं वो उन्हीं बातों के अनुसार ढल जाते हैं, उसी अवस्था में वो आ जाते हैं। तो वैसा माहौल दिखना चाहिए। माता पिता उन मूल्यों को स्थापित करें अपने परिवार में, वो अपने जीवन से दिखाएं बच्चों को कि आज्ञाकारिता क्या होती है, आपसी प्रेम क्या होता है, क्षमा करना क्या होता है, परमेश्वर के वचन क्या कहते हैं इस विषय में। बाइबल पढ़ने की बात हो, उनके सब आप पढ़िए, बच्चे आपको देखेंगे, वो भी सीखेंगे, वो भी पढ़ेंगे। परमेश्वर के वचन के प्रति गंभीरता को खुद गंभीरता से जीवन जिए प्रभु के वचन के अनुसार, आपके बच्चे भी सीखेंगे, जिएंगे। अगर हम ही माता पिता जो लोग होते हैं वही बाइबल नहीं पढ़ रहे हैं और एक गंभीर जीवन नहीं जी रहे, एक ढीला ढाला सा जीवन जी रहे हैं, समझौते वाली जिंदगी जीते हैं, पाप में जिंदगी जीते हैं, तो आपके बच्चों से क्या उम्मीद करते हैं? हम अप, हम तो सही जिंदगी नहीं जी रहे, लेकिन बच्चों से हम पूरी पूरी उम्मीद करते हैं, बेटा ऐसा नहीं करना, बेटा ये मत करना। बेटा भी बोलता तूने भी तो किया है, तुम भी तो करते हो। बच्चे जो देखते हैं, सुनते हैं, वो सीखते हैं। हम खुद उन मूल्यों को अपने परिवार में स्थापित करें जो अपने बच्चों में हम देखना चाहते हैं। माता पिता के लिए ये आज्ञा प्रभु के वचन में लिखी हुई है। और बच्चे, बच्चों के लिए जो है वो ये है कि वो अपने माता पिता की आज्ञा को माने, जो वो बोलते हैं उनकी बातों को सुने। आज्ञाकारिता परमेश्वर की ओर से दिए हुई आज्ञा है कि हम माता पिता की बातों को माने।
सुने उनकी बातों को। बहुत से बच्चे सिर्फ सुनते हैं, लेकिन आज्ञाकारिता में सिर्फ सुनने का, सुनना नहीं, नहीं होता, आज्ञाकारिता में करना भी होता है। दस आज्ञाएं परमेश्वर ने जो दी है, पर माता पिता की आज्ञा मानना के विषय में वहाँ पर लिखा है, और पांचवें नंबर पर माता पिता की आज्ञा मानने के विषय में दस आज्ञाओं के अंदर भी हम पाते हैं। तो जितने भी बच्चे टीन्स हैं, याद रखिए परमेश्वर को खुशी होती है जब आप अपने माता पिता की बातों को मानते हैं। बहुत से माता पिताओं की ये, ये शिकायत रहती है कि ये चर्च में तो आता रहता है, टीन्स मीटिंग में आता है, कुछ भी प्रोग्राम होता है, सब कुछ करते हैं, डांस भी करते हैं, सारी बातें, लेकिन घर पे तो ये ना तो हमारी बात मानता ना हमारी सुनता है। ये फेक जीवन है, ये झूठी ज़िंदगी है। आपका डांस, आपके जो सेवा के काम हैं वो व्यर्थ हो गए, कुछ मायने नहीं रखते अगर आप आज्ञाकारिता का जीवन नहीं जीते। परमेश्वर की आज्ञा है कि माता पिता की बातों को माने जो बच्चे हैं वो। और जो टीन्स हैं, कई बारी माता पिता ऐसे बोलते, मैं पूछता हूँ कि आप चर्च नहीं आए, क्या हो गया था? बोलते भैया इतना सारा काम होता है, काम ड्यूटी से आके काम भी करना पड़ता है। लेकिन वहीं पर देखने को मिलता है कि दो दो बच्चे, जवान बच्चे घर में होते, वो काम नहीं करते। वो कर सकते हैं, करना चाहिए। जब वो घर में बिल्कुल फ़ोन चलाना है, टीवी देखना है, ये बिल्कुल गलत बात है। ये एक गंभीर ज़िंदगी नहीं, एक नए जीवन पाए हुए लोगों का जीवन ऐसा नहीं होता। तो जब आपको पता चलता है कि मेरे मम्मी पापा आएंगे और शाम को चर्च जाना है, तो उनको काम ना करना पड़े, इससे पहले ही मैं अपना काम, जो काम है मैं ख़त्म कर दूंगा या ख़त्म कर दूंगी। काम ख़त्म कर देना चाहिए ताकि एक साथ मिलके फिर आप चर्च में आ सकें। इक्कीस में लिखा है, हे पिताओं अपने बच्चों को क्रोध न दिलाओ, ऐसा ना हो कि वे निरुत्साहित हो जाएं। माता पिता के लिए क्या लिखा है? हे बालकों प्रभु में अपने माता पिता की आज्ञा मानो, क्योंकि ये उचित है। अपने माता पिता का आदर कर, यह पहली आज्ञा है जिसके साथ प्रतिज्ञा भी है, जिससे कि तेरा भला हो और तू पृथ्वी पर बहुत दिन जीवित रहे। आगे चार में पिता, माता पिता के लिए लिखा, क्या लिखा है? पिताओं अपने बच्चों को क्रोध न दिलाओ, वरन प्रभु की शिक्षा और अनुशासन में उनका पालन पोषण करो। परमेश्वर के वचन में, किसमें? प्रभु की शिक्षा और अनुशासन में उनका पालन पोषण करो। पालन पोषण करना बच्चों का सिर्फ उनको खिलाना नहीं है, उनकी ज़रूरतें पूरा करना नहीं है। माता पिता का, हम सब का ये फर्ज है कि हम अपने बच्चों को प्रभु के वचन में, प्रभु की शिक्षा में और अनुशासन में हम उनका पालन पोषण करें। प्रभु की गहरी बातों को, प्रभु के वचन के मूल्यों को हम उन्हें सिखाएं, ताकि उनका जीवन जब वो बड़े होते हैं वो उनके दिलो दिमाग में वो वचन रहे और अपने जीवन को वो प्रभु के वचन के अनुसार जी सके। यहूदी समाज में जब छोटा बच्चा जब पाँच साल का ही होता था, उस बच्चे को इस कदर प्रभु का वचन सिखाया जाता था कि उनको मुजबानी पुराना नियम पूरा याद होता था, क्योंकि उस टाइम पे लिखित रूप में नहीं होते थे सबके पास वचन, लेकिन उनको पाँच साल की उम्र से प्रभु का वचन इस कदर सिखाया जाता था कि उनको याद रहता था, मुजबानी उनको याद रहता था। बरतिमाई ने जब यीशु मसीह को देखा क्या कहा था? हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर। वो तो देख नहीं सकता, और लिखा वो पैदाइशी अंधा था, देख नहीं सकता था, लेकिन उसने प्रभु के वचन को सुना था। हालेलुया, कि यीशु मसीह दाऊद के वंश से आएगा। उसने बचपन में उस वचन को सीखा था, उन बातों को सीखा था, और यीशु मसीह जब आए उसने उसको पहचान लिया, क्योंकि वो वचन जो उसे सिखाए गए थे उसकी ज़िंदगी के अंदर, उसके दिला, दिलो दिमाग में, उसके हृदय में बसे हुए थे। बच्चों को पालन पोषण करने में सिर्फ उनकी ज़रूरतों को पूरा करना ही नहीं, प्रभु के शिक्षा में और अनुशासन में उसको, उनको बढ़ाना है। उनको क्रोधित मत करो, ऐसा लिखा हुआ है, कहीं वो ऐसा ना हो कि वो निरुत्साहित हो जाएं। बच्चों को सिखाने के लिए बच्चों को एक हम, हम खुद उनका भविष्य निर्धारित कर देते हैं कि तुझे यही बनना है, तुझे यही करना है। जो परिवर्तन उसके अंदर हम देखना चाहते हैं हम उसके ऊपर थोपते हैं, बजाय इसके कि हम उनको सिखाएं। सिखाने में जैसे मैंने पहले बोला कि हमें जी के सिखाना है ताकि वो देखे। थोपने से वो लोग नहीं सीखेंगे। थोपने से क्या वो निरुत्साहित हो जाते हैं, वो गुस्सा हो जाते हैं। क्यों हमेशा ऐसे बोलते रहते हैं मम्मी, क्यों ऐसे बोलते रहते हैं हमेशा पापा। अत्यधिक दबाव डालना अनुशासित करने का सही तरीका नहीं है। अपने जीवन से हमें दिखाना है। प्रतिदिन हमें प्रभु के वचन के अनुसार अपने जीवन को जीना ताकि वो देखे और वो सीखे, तब उनका व्यवहार परिवर्तित होगा, तब वो आपकी आज्ञाओं को भी मानेंगे और प्रभु की आज्ञाओं को भी मानेंगे। हालेलुया। और आपका परिवार नया जीवन प्राप्त किए हुए लोगों का जो परिवार होता है वो परिवार बन जाएगा। मार पिटाई ना करे बच्चों के साथ में। वचन में लिखा है कि अपने बच्चों के लिए तुम छड़ी उठाना मत छोड़ना। छड़ी उठाने का मतलब ये नहीं कि डंडा उठाया और मारा उसको अच्छे से, उसको अनुशासित करने के विषय में लिखा है। छड़ी उठाना मत छोड़ना, यानी कि उसको अनुशासित करना मत छोड़ना। उसको जहां पर डांटने की जरूरत है डांटिए। मार पिटाई हर बात का सॉल्यूशन नहीं है, उसको सिखाना है। और मैंने जैसे बताया जीने के द्वारा भी और प्रेम के साथ में।